जैपुर जिले में दो दिन पहले हुई बारिश के बाद शहर और ग्रामनेक शेतरों में आई जलभराव की समस्या के बाद जिला परशासन आपदा प्रबंद को लेकर हरकत में दिखा जहां मानसून से करीब एक महिने पहले जिला प्रशासन विभा की और से आपदा प्रबंदन के लिए होने वाली मिटिंग में कंट्रोल रूम सहीत आपदा प्रबंदन के तमाम इंतजाम के निरदेश दिये लेकिन जिला आपदा प्रबंदन ने आदर्शों को नजर अंदाज करते वे बाड नियंतर और आपदा प्रबंदन के किसी प्रकार के इंतिजाम नहीं रखे जलभराव के समस्या सामने आने के बाद जिला प्रशासन ने तेजी से आपदर प्रबंदन और बारिश के समय मिटी के कटाओ और बाढ़ आने के सिति में किये जाने वाले इंतजामात शुरू कर दिये जिसको लेकर जिला कलेक्टर जगरूप सिंग यादव ने कहा कि करमचारियों को जिले में जलभराव वाले क्षेतरों का चिनहित करने का काम किया हुआ है जो कि लगतार जारी है वहिजापुर शहर में तीन कंट्रोल रूम भी बनाएगे वही वारिश के पानी के संगरण को लेकर जिला कलेक्टर ने कहा कि वाटर हाविस्टिंग सिस्टम सरकारी और गैर सरकारी भावनों के निर्मान के दुरान बनाया हुआ है पर कानी के भराव से जो जन जीवन अस्त्रियस होता है उसके संचित उपाय करने के लिए जैसे कहीं कटाव है तुसकी लिए कट्टे और कहीं बहुत अधिक जल भराव या बांध हो तो वहां नावे तो नाव की अवस्चिती देख लिए जरूर्नी कंट्रोल रूम के